रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड के चेयरमैन मुकेश अंबानी ने दावा किया कि बहुत जल्द भारत दुनिया की तीन सबसे बड़ी अर्थव्यवस्थाओं में अपनी जगह बनाएगा और ये भरोसा भी जताया कि रिलायंस दुनिया की सबसे मजबूत भारतीय मल्टीनेशनल कंपनी बन जाएगी। ये बात उन्होंने रिलायंस फैमिली डे के मौके पर कही।
As we enter the second half of Reliance's golden decade, I can tell you that the future of our company looks brighter to me than ever before. I can confidently make two predictions. First, India will become one of the top three economies in the world. And second, Reliance will become one of the strongest and most reputed Indian multinational companies in the world.
Delhi के पास हरियाणा के फरीदाबाद से चौंकाने वाली एक घटना सामने आई, जहां के तिगांव में पानी की निकासी को लेकर हुए झगड़े में पड़ोसियों पर दिल्ली पुलिस के एक सब इंस्पेक्टर के बेटे की हत्या का आरोप लगा। पुलिस ने इस मामले में केस दर्ज कर आरोपियों की तलाश शुरू कर दी। लेकिन मामूली विवाद में हत्या की घटना से आसपास सनसनी फैल गई और पीड़ित के घर में मातम पसर गया। आरोपों के मुताबिक नाली की सफाई और पानी निकालने के मुद्दे पर झगड़ा शुरू हुआ तो सब इंस्पेक्टर के पड़ोसी पूरे परिवार के साथ बाहर निकल आए, जिनके पास चाकू थे। आरोपियों ने पंकज और उसके भाई विनीत पर चाकुओं से हमला कर दिया। हमले में पंकज बुरी तरह घायल हो गया, जिसे इलाज के लिए अस्पताल ले जाया गया, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया।
एक तो इसमें राहुल है, मेन पवन है, और राहुल ने मेरे को चक्कू मारा था, पवन ने, और उसको मारा था।
पंकज की मौत की पुष्टि होते ही परिवार के लोग अस्पताल के बाहर बिलखते दिखे। पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। बताया गया कि दोनों पड़ोसियों में पुरानी रंजिश थी।
कोरोना वायरस का नया वेरिएंट ओमिक्रोन पूरी दुनिया के साथ साथ भारत के लिए खतरनाक बन रहा है। ओमिक्रोन अब तक 20 राज्यों में फैल चुका है और देश के अंदर इसके अब तक 650 से ज्यादा मरीज मिल चुके हैं। महाराष्ट्र में सबसे ज्यादा एक सौ सड़सठ मरीज अब तक मिल चुके हैं, तो वहीं दिल्ली दूसरे नंबर पर है, जहां ओमिक्रोन के अब तक एक सौ पैंसठ मामले सामने आए हैं। मणिपुर में भी ओमिक्रोन ने दस्तक दे दी है। इसके अलावा गुजरात में उनचास, तेलंगाना में पचपन, केरल में सत्तावन और राजस्थान में ओमिक्रोन के छियालीस मरीज मिल चुके हैं। दिल्ली में कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए आज शाम चार बजे डीडीएमए यानी department of Delhi disaster management की अहम बैठक होने वाली है। ये बैठक दिल्ली के उपराज्यपाल अनिल बैजल की अध्यक्षता में होगी। कोरोना के हालात पर हो रही इस बैठक में दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल समेत कई अधिकारी मौजूद रहेंगे। इस बैठक में दिल्ली में कोरोना और उसके नए वेरिएंट ओमिक्रोन के बढ़ते मामलों और उससे निपटने के उपायों पर चर्चा होगी। इससे पहले कल ही मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने दिल्ली में येलो अलर्ट जारी कर दिया, जिसके बाद कई तरह की पाबंदियां लागू कर दी गई।
कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के बढ़ते खतरे को देखते हुए दिल्ली सरकार ने बड़ा फैसला लिया और महामारी से निपटने के लिए बनाए गए ग्रेडेड रिस्पांस एक्शन प्लान के तहत येलो अलर्ट लागू करने का ऐलान किया। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने राजधानी में येलो अलर्ट लागू करने की जानकारी दी, यानी ओमिक्रॉन से निपटने के लिए पाबंदियों को और सख्त कर दिया गया, जिसके तहत दुकानें और मॉल सुबह 10 से रात 8 बजे तक ऑड इवन के आधार पर खुलेंगे और मेट्रो और बसें 50 प्रतिशत क्षमता के साथ चलाई जाएँगी, जबकि साप्ताहिक बाजार एक जोन में केवल एक खुलेगा, जिसमें 50 प्रतिशत दुकानदारों को ही छूट होगी। तो वहीं रेस्टोरेंट और बार भी 50 प्रतिशत क्षमता के साथ खोले जा सकेंगे। इतना ही नहीं, शादी समारोह और अंतिम संस्कार में 20 लोगों को शामिल होने की इजाजत मिलेगी। हालाँकि धार्मिक स्थल खुले रहेंगे, मगर श्रद्धालुओं की एंट्री पर पाबंदी रहेगी। इसके अलावा सिनेमाघर, मल्टीप्लेक्स और जिम बंद रहेंगे, लेकिन सैलून खुल सकेंगे।
पॉइंट फाइव परसेंट से ज़्यादा पॉजिटिविटी रेट होगा दो दिन तक लगातार, तो ऐसे हालात के अंदर येलो लेवल आ जाएगा। इसीलिए लेवल वन जो है ग्रेडेड एक्शन प्लान का, उसको लागू करने का निर्णय लिया गया है।
दिल्ली में येलो अलर्ट जारी किए जाने के बाद कई पाबंदियाँ लागू हो गई। ऐसे में दिल्ली के लोगों का कहना है कि नुकसान तो होगा, लेकिन ये कोरोना से बचाव के लिए जरूरी भी है।
पहले भी हमारे पे एक दो सवारी ही, जब से ये कोरोना स्टार्ट हुआ है, जब से एक दो सवारी ही आती है, एक फ्रंट पे बैठ जाता है या पीछे जो बैठ जाते हैं दो बीच में कवर कर देते हैं थोड़ा सा।
नुकसान तो ई रिक्शे वालों के लिए है ही सर। पहले ये था कि हम चार सवारी बिठा करके लेके जाते थे तो चालीस रुपये हमारा एक तरफ से बनता था, ठीक है सर। अब हम दो सवारी जैसे अगर बिठाते हैं तो दो सवारी सर पर सवारी सर ट्वेंटी रुपीज़ तो नहीं दे सकती सर।
फिफ्टी परसेंट हो गया, अब कैसे खड़े हो गया तो ट्रैवल करें, खड़े होने की भी परमिशन नहीं है और फिफ्टी परसेंट ट्रैवल है तो फिर लाइनें इतनी लंबी लग जाती हैं मेट्रो स्टेशन के बाहर कि आधे आधे एक एक घंटे हमें लाइन में ही खड़ा रहना पड़ता है। तो उसके लिए भी फिर कुछ सोचना चाहिए सरकार को।
कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए कई शहरों में नाइट कर्फ्यू लगा दिया गया है। दिल्ली में रात 10 बजे से सुबह 5 बजे तक नाइट कर्फ्यू लगाया गया है, लेकिन इसके बाद भी लोगों का सड़कों पर निकलना जारी रहा। ऐसे में दिल्ली पुलिस ने नियम तोड़कर बाहर निकलने वाले कई लोगों का चालान काटा। उधर मुंबई में भी नाइट कर्फ्यू के बावजूद सड़कों पर लोगों और गाड़ियों की भीड़ दिखाई पड़ी।
मध्य प्रदेश के उज्जैन में महाकाल मंदिर के विस्तार के काम में बाधा बन रहे सत्रह मकानों को प्रशासन की टीम ने विरोध के बीच ढा दिया। बताया गया कि इस कार्रवाई से करीब महीने भर पहले ही वहाँ रहने वाले लोगों को मकान खाली करने का नोटिस दे दिया गया था, जिसके बावजूद वो वहाँ से शिफ्ट नहीं हुए और जब जिला प्रशासन की टीम वहाँ पहुँची तो उन्होंने कार्रवाई का विरोध किया। हालाँकि मकानों को ध्वस्त करने का काम शुरू किया गया। इसके लिए वहाँ खुदाई करने वाली कुछ मशीनें भी ले जाई गईं, जिनके जरिए कार्रवाई आगे बढ़ी, लेकिन उसका विरोध भी साथ-साथ चलता रहा।
हमें कुछ दिया तो जाए जहाँ हम रह सके।
जिन मकानों के खिलाफ कार्रवाई हुई उनमें 12 के कुछ हिस्सों में तोड़फोड़ की गई और पांच मकानों को तो पूरी तरह जमींदोज कर दिया गया।
पांच फ्लैट पवासा मल्टी में प्रधानमंत्री आवास की मल्टी में दिए जा रहे हैं।
इस कार्रवाई के दौरान जिला प्रशासन की टीम के साथ वहां पुलिस बल भी मौजूद रहा ताकि अगर हंगामा हो तो हालात को संभाला जा सके। बीसीसीआई अध्यक्ष सौरव गांगुली को कोरोना हो गया। सौरव गांगुली की कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई, जिसके बाद उन्हें कोलकाता के वुडलैंड्स अस्पताल में भर्ती करवाया गया। सोनिया गांधी ने बीजेपी पर लोकतंत्र को दरकिनार करने का आरोप लगाया, जिस पर सियासी पारा चढ़ गया। कांग्रेस के स्थापना दिवस पर सोनिया गांधी ने एक वीडियो संदेश जारी कर बीजेपी पर जमकर हमला बोला।
तानाशाही चलाई जा रही है। ऐसे वक्त में कांग्रेस चुप नहीं रह सकती।
इस बयान पर बीजेपी की ओर से भी पलटवार होने में देर नहीं लगी और केंद्रीय मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी ने सोनिया गांधी के बयान को मजाक करार दे दिया।
परिवार के में सिमटे और सिकुड़े हुए लोग अगर देश और प्रदेश के लोगों के हितों की बात करेंगे तो मजाक लगता है।
कांग्रेस के 137वें स्थापना दिवस के मौके पर पार्टी का झंडा गिरने पर बीजेपी ने तंज कस दिया। दिल्ली में पार्टी दफ्तर पर हुए कार्यक्रम में जैसे ही सोनिया गांधी ने झंडा फहराने के लिए रस्सी खींची, वो नीचे गिर गया, जिसके बाद सोनिया गांधी को रुकना पड़ा। हालांकि झंडा जमीन पर नहीं गिरा, पार्टी कार्यकर्ताओं ने उसे वहीं खोल दिया और खड़े हो गए, जिसके बाद वहां मौजूद कार्यकर्ताओं ने नारे लगाए। लेकिन जैसे ही इस घटना की तस्वीरें सामने आईं, बीजेपी नेताओं ने इस पर चुटकी ली। संबित पात्रा ने तो अपने ट्वीट में लिख दिया कि गिरते गिरते पूरा ही गिर गया। जिम्बाब्वे की क्रिकेट टीम अगले महीने श्रीलंका के दौरे पर जाएगी। वहां दोनों टीमों के बीच तीन मैचों की एक वनडे सीरीज होगी। इरफान पठान की पत्नी ने एक बेटे को जन्म दिया, जिसका नाम सुलेमान खान रखा गया।
बचपन का प्यार गाने का वीडियो वायरल होने से सुर्खियों में आए सुदेव दिरदो एक सड़क हादसे में गंभीर रूप से घायल हो गए। छत्तीसगढ़ के सुकमा में वो अपने दोस्तों के साथ एक स्कूटर पर बैठकर जा रहे थे, लेकिन सड़क पर अचानक उनका स्कूटर फिसल गया, जिसकी वजह से सहदेव दिरदो के सिर में गंभीर चोट लग गई और आनन फानन में उन्हें सुकमा के जिला अस्पताल में भर्ती करवाया गया। लेकिन उनकी नाजुक हालत को देखते हुए डॉक्टरों ने उन्हें बेहतर इलाज के लिए जगदलपुर भेज दिया। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने सहदेव के बेहतर इलाज के लिए डीएम को निर्देश दिए हैं। सिंगर बादशाह ने भी सहदेव की सलामती के लिए दुआ की है और ट्विटर पर जानकारी दी कि वो परिवार के संपर्क में है। छत्तीसगढ़ के नक्सल प्रभावित इलाके सुकमा के एक छोटे से गांव के रहने वाले सहदेव का बचपन का प्यार गाना सोशल मीडिया पर इतना वायरल हुआ था कि मशहूर सिंगर बादशाह ने इसे एक वीडियो एल्बम में भी इस्तेमाल किया।
अमेरिका के लॉस एंजलिस से डरा देने वाली कुछ तस्वीरें सामने आई। वहाँ पाँच दिन पहले कपड़े के एक स्टोर में हुई गोलीबारी का वीडियो पुलिस ने जारी किया, जहाँ चौदह साल की एक लड़की भी पुलिस फायरिंग में मारी गई। बताया गया कि वो लड़की अपनी माँ के साथ ड्रेसिंग रूम में थी। तभी कई अपराधों के गुनाहगार को पकड़ने के लिए पुलिस वहाँ पहुँची और उस पर फायरिंग शुरू कर दी। लेकिन आरोपी के साथ साथ गोली उस लड़की को भी जा लगी, जिसका खून बहने लगा और वो वहीं ज़मीन पर गिर गई। इसके बावजूद पुलिस वाले आरोपी की तरफ़ बढ़े और उसे घेर लिया। बताया गया कि इस गोलीबारी में आरोपी के सिर, हाथ और चेहरे पर गंभीर चोटें आईं।
दक्षिण अमेरिकी देश अर्जेंटीना के रियो नेग्रो के जंगलों में लगी आग पर काबू पाने के लिए वहाँ के प्रशासन ने पूरी ताकत झोंक दी। जंगलों में लगी ये आग अब तक हजारों हेक्टेयर के इलाके को जलाकर राख कर चुकी है। वहाँ ये आग कुछ दिनों पहले भड़की और तेजी से फैलती चली गई। वहाँ से जो तस्वीरें सामने आई उनमें जंगल का एक बड़ा हिस्सा आग में घिरा दिखाई दिया। बेकाबू आग सबको जलाने पर आमादा दिखी। हरे भरे पेड़ लपटों से धधक रहे थे और जगह जगह से धुएँ का गुबार उठ रहा था। वो धुआँ भी ऐसा जैसे कि बादलों ने उस इलाके को पूरी तरह से ढक लिया हो। ये आग पहाड़ियों और घाटियों में लगी थी। फायर ब्रिगेड के लिए वहाँ तक पहुँचना नामुमकिन था, इसलिए आग बुझाने के लिए हेलीकॉप्टरों और विमानों की मदद ली गई। धधकते जंगलों पर पानी और केमिकल की बारिश की गई ताकि इसे जंगलों के बाकी हिस्सों तक फैलने से रोका जा सके। बताया गया कि फायर ब्रिगेड की कई टीमें दिन रात एक कर रही हैं, लेकिन सूखे मौसम की वजह से हालात बिगड़ रहे हैं। इसी वजह से प्रशासन की तरफ से लोगों को जंगलों से दूर रहने की चेतावनी भी जारी की गई।
महाराष्ट्र के मालेगांव ब्लास्ट के एक गवाह ने कोर्ट में एटीएस पर गंभीर आरोप लगाए। एटीएस पर सवाल उठाने वाले इस गवाह ने दावा किया कि जाँच एजेंसी ने उसे यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और आरएसएस के कुछ लोगों के नाम लेने के लिए मजबूर किया था और ऐसा नहीं करने पर मामले में फंसाने की धमकी देने का आरोप भी महाराष्ट्र एटीएस पर उसने लगाया। साथ ही कोर्ट को इस गवाह ने बताया कि धमाके के बाद एटीएस ने उसे उठाया और सात दिनों तक अपने साथ रखा था। इस मामले में एनआईए की विशेष अदालत ने जिन 220 गवाहों से पूछताछ की, उनमें 15 अब तक मुकर चुके हैं। 2008 में महाराष्ट्र के मालेगांव की एक मस्जिद में धमाका हुआ था, जिसमें छह लोग मारे गए थे, जबकि 100 से ज़्यादा लोग घायल हुए थे।
मालेगांव धमाका केस के गवाह की गवाही के बाद उस पर सियासी घमासान भी खड़ा हो गया। कांग्रेस और बीजेपी ने एक दूसरे पर वार पलटवार शुरू कर दिया।
कांग्रेस का हिंदू विरोधी चेहरा, हिंदुत्व विरोधी चेहरा, हिंदुओं को आतंकवादी सिद्ध करने का राहुल गांधी, सुशील कुमार शिंदे और सोनिया गांधी का जो प्रयास है, उसकी विफलता सामने दिखाई दे रही है।
एटीएस का दबाव था कि आरएसएस के लोगों का नाम लिया जाए, योगी के का नाम लिया जाए, ये नाकाबिल यकीन है।
एटीएस का दबाव तो फिर भी रहेगा, लेकिन शक और शुबा तो पैदा होता है, इसलिए इस गवाह की कायदे के साथ इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए।
यह शायद गवाह जिन्होंने सत्य और सही बताया कि उनके ऊपर कैसे कांग्रेस की यूपीए के दलों ने मिलकर अत्याचार करवाए एजेंसियों से और मिसयूज़ करते हुए उन पर दबाव बनाया, और इसलिए शायद ये चौदहवां पंद्रहवां गवाह होगा जिसने इस बात को कहा है।
देश के अंदर पाँच स्टेट का जो है इलेक्शन होने जा रहा है विधानसभा, ऐसे मौके पर किसी विटनेस को ला करके ये उससे बयान दिलवाना कि एटीएस ने हमारे ऊपर दबाव डाला था कि हम योगी आदित्य नाम का, आदित्य जी का नाम लें या इसी तरह और भी जो है देश में जो आरएसएस के लोग हैं उनका नाम लें, ये मुझे सियासत लगती है, इसका सच्चाई से कोई ताल्लुक नहीं।
मध्य प्रदेश के इंदौर में देवी अहिल्याबाई होलकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर एयरपोर्ट प्रशासन ने एक मॉक ड्रिल रखी, जिसके तहत विमान में आग लगने के हालात में उससे निपटने की तैयारियों को परखा गया। इस मॉक ड्रिल का मकसद यह देखना रहा कि अगर असल में ऐसे हालात पैदा होते हैं तो उन पर काबू पाने के लिए सुधार की गुंजाइश कहां है। और यही वजह रही कि एयरपोर्ट के रनवे पर उड़ान भर रहे एक विमान में अचानक आग लगने से हड़कंप मच गया। उसे बुझाने के लिए राहत बचाव दल के लोग उसकी तरफ भागे। दूर से ही विमान से उठती आग की ऊंची ऊंची लपटें दिखने लगी, जिन्हें वहां पहुंचे दमकल कर्मियों ने पानी डालकर बुझाने का काम शुरू कर दिया। उन लोगों ने न केवल आग को बुझाने में अपनी ताकत झोंकी, बल्कि एयरपोर्ट के उस हिस्से को सील भी कर दिया। इस बीच राहत बचाव दल के कुछ कर्मचारियों ने पल पल की जानकारी वॉकी टॉकी के जरिए दूर बैठे अफसरों को दी।
पर्टिकुलर टाइम में उनको इस सब चीज़ों पे काबू पाना होता है, तो इसके तहत हमने ये एक्सरसाइज आज करी थी।
हादसे का शिकार हुए विमान में सवार घायल यात्रियों को भी वहां से इलाज के लिए अस्पताल ले जाया गया। इसके लिए वहां डॉक्टर, स्ट्रेचर और एम्बुलेंस की व्यवस्था बिना वक्त गंवाए की गई। जबकि कानपुर में छापे पर जुबानी जंग भी जारी रही। कारोबारी पीयूष जैन के ठिकानों पर छापेमारी से यूपी में सियासी दंगल छिड़ गया। प्रधानमंत्री ने कानपुर की रैली में इस मुद्दे पर विपक्ष को घेरा।
2017 से पहले भ्रष्टाचार का जो इत्र, भ्रष्टाचार का जो इत्र उन्होंने पूरे यूपी में छिड़क रखा था, वो फिर सबके सामने आ गया है।
तो हरदोई की रैली में अमित शाह ने भी समाजवादी पार्टी पर हमला बोला।
उनको जवाब देते नहीं बनता है। ये समाजवादी अत्तर बनाने वाले के वहां से ढाई सौ करोड़ रुपया कैश मिली है, ढाई सौ करोड़ रुपया।
जबकि अखिलेश यादव ने पीयूष जैन से समाजवादी पार्टी के किसी भी कनेक्शन से न केवल इनकार किया, बल्कि इस रेड को नोटबंदी की नाकामी का सबूत भी बताया।
लोगों की आंख खुल जानी चाहिए कि नोटबंदी इनकी योजना जो फैसला लिया था वो योजना इनकी फेल हुई है।
शाहिद कपूर की फ़िल्म जर्सी की रिलीज़ की तारीख टल गई। ये फ़िल्म शुक्रवार को रिलीज़ होनी थी। ये फैसला ऐसे समय आया जब दिल्ली में सिनेमाघरों को बंद करने का फैसला लिया गया। खबर है कि इस फ़िल्म को सिनेमाघरों के बजाय ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर रिलीज़ किया जा सकता है।
आखिरी बार खुश तभी देखा था मैंने तुझे।
नूर न रुखते साबी न मुखते के अग बन गया।
मैंने अपने पूरे करियर में तुझसे बेहतर बैट्समैन नहीं देखा।
कोरोना संकट के बीच यूपी चुनाव की समीक्षा के लिए केंद्रीय चुनाव आयोग की एक टीम लखनऊ पहुँच गई। इस टीम में मुख्य चुनाव आयुक्त सुशील चंद्रा भी शामिल हैं। शारजाह में अंडर 19 एशिया कप के दौरान दो मैच अधिकारियों की कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई, जिसकी वजह से श्रीलंका और बांग्लादेश में जारी मैच को बीच में ही रद्द करना पड़ा। हालाँकि ये दोनों टीमें पहले ही सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर चुकी थीं। ऐसे में मैच रद्द करने का कोई असर टूर्नामेंट पर नहीं पड़ा। बांग्लादेश का सेमीफाइनल में मैच भारत से होना है, जो कि गुरुवार को खेला जाएगा।
कानपुर के इत्र व्यापारी पीयूष जैन के ठिकानों पर तो छापेमारी खत्म हो गई है, लेकिन कानपुर के कई बड़े व्यापारी अब जीएसटी टीम के रडार पर आ चुके हैं, जिनके यहाँ छापेमारी भी शुरू हो चुकी है। मंगलवार को जीएसटी टीम ने कानपुर के सिविल लाइंस में मयूर वनस्पति के ठिकानों पर छापा मारा, जो अब भी जारी है। तो कई ऐसे कारोबारी हैं जो अब डीजीजीआई के निशाने पर आ गए हैं और अभी वहाँ पर रेड भी चल रही है। आपको बता दें कि अभी भी रेड जारी है जो मयूर वनस्पति के ठिकानों पर की गई थी, अभी तक छापेमारी खत्म नहीं हो पाई है।
यूपी के इत्र कारोबारी पीयूष जैन के कन्नौज के ठिकानों पर भी छापेमारी पूरी हो गई। पीयूष जैन के कन्नौज वाले घरों से करीब 19 करोड़ कैश बरामद होने की खबर है। इसके अलावा सोने के गहने और बिस्किट अलग हैं। सैकड़ों दस्तावेजों के साथ कैश और बाकी सामान बक्सों में भरकर सरकारी खजाने में पहुँचा दिया गया। ये बक्से पूरी सुरक्षा में बैंक की गाड़ी में रखे गए। बड़े बड़े बक्सों में करोड़ों रुपयों के अलावा कई अहम दस्तावेज़ भी होने की खबर है। एक के बाद एक कई बक्से घर से निकालकर गाड़ी में रखे गए। कन्नौज में तीन घर ऐसे हैं जहाँ छापेमारी चल रही थी, जिन्हें अब सीज किया गया है। इन घरों को सील करने का नोटिस भी घर के बाहर चिपका दिया गया। कन्नौज के घर के ठीक पीछे एक बड़ा फार्म हाउस है, जिसके बाहर सरकारी अधिकारियों की गाड़ियाँ खड़ी रहीं। बताया जा रहा है कि छापों के दौरान जो सोने की ईंटें मिली, उनका ताल्लुक दुबई से है।
इस मामले के तार जो हैं वो गोल्ड स्मगलिंग से जुड़ते नजर आ रहे हैं। जो डीआरआई के टॉप लेवल के अधिकारी हैं उन्होंने बताया है कि जिस तरह से जो गोल्ड मिला है उस पर दुबई के स्टाम्प मिले हैं।
इसीलिए अब पीयूष जैन पर सोने की तस्करी के आरोप भी लग रहे हैं। और माना जा रहा है कि डायरेक्टोरेट ऑफ़ रेवेन्यू इंटेलिजेंस के अधिकारी भी अब उनके खिलाफ सोने की तस्करी के आरोपों की जाँच में जुट गए हैं, जिसकी वजह यह है कि अगर पीयूष जैन के कब्जे से मिली तेईस सोने की ईंटें तस्करी कर लाई गई हैं तो सरकारी एजेंसियाँ किसी बड़े गोल्ड सिंडिकेट तक पहुँच सकती हैं, क्योंकि दुबई में सोने पर किसी तरह का कोई टैक्स नहीं लगता। इसलिए सोने की तस्करी करने वाले लोग गुपचुप तरीके से दुबई से खरीदा हुआ सोना देश में लेकर आते हैं। हालाँकि सीधे रास्ते से अगर ये सोना भारत में लाया जाए तो उस पर भारत सरकार को कस्टम्स ड्यूटी चुकानी होगी। शक है कि कस्टम्स ड्यूटी चुकाए बिना अवैध तरीके से ये सोना दुबई से भारत में लाया गया था, जिसकी जाँच की जा रही है।
मंगलवार देर शाम पीयूष जैन के एक रिश्तेदार प्रवीण जैन के ठिकानों पर भी डीजीजीआई की टीम ने छापेमारी की। प्रवीण जैन एक ट्रांसपोर्टर है और उनके पास ज्यादातर काम पीयूष जैन के कारोबार से जुड़ा हुआ ही था। बताया गया कि जीएसटी इंटेलिजेंस की जांच के घेरे में पीयूष जैन इसी शख्स के चार ट्रकों की वजह से आ गए। पान मसाला और तंबाकू से भरे ट्रकों ने ही जीएसटी इंटेलिजेंस को अब तक की देश की सबसे बड़ी रेड तक पहुंचा दिया। इन चार ट्रकों को जीएसटी इंटेलिजेंस की टीम ने रूटीन चेकिंग के समय पकड़ा था। जांच करने के लिए जीएसटी इंटेलिजेंस के अफसर उस पान मसाला बनाने वाली कंपनी तक पहुंच गए जिसका माल ट्रकों में रखा हुआ था। कंपनी के दस्तावेजों की जांच के समय 200 से ज्यादा फर्जी बिलों का पता चल पाया, जिनके जरिए टैक्स की चोरी की जा रही थी। फर्जी बिल मिलने पर कंपनी के मालिक ने अपनी गलती मान ली और टैक्स चुकाने का वादा भी किया, लेकिन तभी जांच में पता चला कि इस कंपनी में एक केमिकल कंपनी भी साझेदार है। अधिकारियों को पता चला कि केमिकल कंपनी के मालिक पीयूष जैन है और उनका कानपुर वाला घर ही कंपनी का रजिस्टर्ड दफ्तर है। यहीं से पीयूष जैन सरकारी अधिकारियों के रडार पर आए और उनके ठिकानों पर छापेमारी शुरू हो गई और छापेमारी जैसे जैसे आगे बढ़ी जांच का दायरा बढ़ता चला गया और इतने बड़ा मामला सामने आया। पीयूष जैन के ठिकानों पर हुई छापेमारी के बाद से ही शुरू हुई सियासत अब भी जारी है। समाजवादी पार्टी ने एक बार फिर कहा कि पीयूष जैन से उनका कोई संबंध नहीं है। वहीं बीजेपी ने कहा कि अगर संबंध नहीं है तो फिर समाजवादी पार्टी को परेशानी क्यों हो रही है।
कभी भी दो साल ढाई साल में कभी भी अच्छा इत्र बनाते हैं और पार्टी का नाम से लॉन्च करते हैं। और हमारा पीयूष जैन से कोई लेना देना नहीं, जैन वो हैं, जैन हम हैं, इसलिए सब लोग राजनीति कर रहे हैं कि हमारा पीयूष से कोई लेना देना है ना, हमारे वो रिश्तेदार हैं ना वो खानदान के हैं। मोहल्ला एक ही है और जैन शब्द एक ही है।
देश में केवल समाजवादी पार्टी के लोगों को इसका दर्द क्यों हो रहा है? इस इत्र वाले से समाजवादी पार्टी वाले का क्या गठजोड़ है, कुछ है, तालमेल है? दर्द किसी और को नहीं हुआ, केवल अखिलेश यादव जी और उनके पार्टी के कुछ लोगों को हुआ है।
बिहार के बघा में प्रमुख के चुनावों के दौरान दो गुटों के बीच झड़प हो गई, इसमें कुछ लोगों को चोटें आई। बताया गया कि मधुबनी प्रखंड प्रमुख के पद के लिए हुए चुनावों के दौरान दो उम्मीदवारों के समर्थकों में ठन गई, जिसके बाद दोनों गुटों ने एक दूसरे पर पथराव करना शुरू कर दिया। यही नहीं, दोनों गुटों के लोग एक दूसरे को खदेड़ते और आपस में उलझते भी नजर आए।
इनमें एक गुट पूर्व विधायक राजेश सिंह का बताया गया, जिनके छोटे भाई की पत्नी विजया सिंह की जीत के बाद माहौल गरमाया। जेडीयू समर्थक महिला उम्मीदवार के साथ छेड़खानी का आरोप लगने के बाद दोनों गुट हंगामे पर उतारू हो गए, जिसके बाद पुलिस को बीच बचाव करना पड़ा। पंजाब के लुधियाना ब्लास्ट केस में सुरक्षा एजेंसियों के हाथ बड़ी कामयाबी लगी और इसी सिलसिले में जर्मनी से एक संदिग्ध को पकड़ने का दावा किया गया। जानकारी के मुताबिक जसविंदर सिंह मुल्तानी नाम के इस शख्स को जर्मनी पुलिस ने गिरफ्तार किया, जिसे लुधियाना ब्लास्ट का मास्टरमाइंड बताया जा रहा है, जिसको भारतीय जांच एजेंसियों की ओर से दिए गए सबूतों के आधार पर धर दबोचा गया। सूत्रों के मुताबिक शिकंजे में आया जसविंदर सिंह पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी आईएसआई के इशारे पर काम कर रहा था और यह खालिस्तान समर्थक संगठन सिख्स फॉर जस्टिस से भी जुड़ा हुआ बताया जा रहा है। जसविंदर सिंह मुल्तानी पंजाब के होशियारपुर का रहने वाला है, जो पिछले काफी समय से जर्मनी में छिपकर रह रहा था और आरोप है कि इसी ने भूरा और रिंदा नाम के दो लोगों की मदद से विस्फोटक को लुधियाना भिजवाया था। इसी महीने की 23 तारीख को लुधियाना कोर्ट में हुए धमाके में एक आदमी की मौत हो गई थी, जबकि छह लोग घायल हो गए थे।
यूपी के एटा में समाजवादी पार्टी के पूर्व विधायक अजय यादव पर बीजेपी नेता राजेश यादव ने राइफल तान दी, जिससे वहाँ हड़कंप मच गया। ये नौबत तब आई जब दोनों पक्षों के लोग दो दिन पहले इलाके के एक आदमी के अंतिम संस्कार से लौट रहे थे। तभी बीच सड़क पर गाड़ी निकालने के मुद्दे पर दोनों नेताओं के बीच बहस हो गई। और कुछ ही देर में ये विवाद इतना बढ़ गया कि राइफल निकल गई। इस घटना का एक वीडियो भी सामने आया, जिसमें बीजेपी नेता राजेश यादव पूर्व विधायक पर राइफल तानते हुए नजर आए। हालाँकि कुछ लोगों ने तुरंत उसके हाथ रोके और उसे वहाँ से दूर भगा दिया। इसके बाद वहाँ अफरा तफरी मच गई। समाजवादी पार्टी के नेता अजय यादव और उनके समर्थक जान बचाने के लिए छिपते दिखाई दिए। इसी बीच वहाँ मौजूद एक पुलिस वाला सामने आया और इस बवाल को शांत करने में जुट गया। पूर्व विधायक पर राइफल तानने का ये वीडियो सोशल मीडिया पर भी वायरल हो गया।
दक्षिण भूमध्य सागर में जिंदगी और मौत के बीच जंग लड़ रहे साढ़े चार सौ शरणार्थियों को एक एनजीओ की मदद से बचा लिया गया। इसके लिए पाँच अलग अलग रेस्क्यू ऑपरेशन चलाए गए, जिसमें कोस्ट गार्ड की कई टीमें रबर से बनी नाव लेकर समंदर में उतरी। हवा से भरी इन नावों में शरणार्थियों के जत्थे बैठाए गए और उन्हें लाइफ जैकेट पहनाई गई। इसके बाद समंदर की लहरों में झूलती ये नाव वहाँ मौजूद बड़े जहाज तक पहुँची, जिसमें एक एक कर उन्हें बड़ी सावधानी से चढ़ाया गया। ऐसी कई नाव एक के बाद एक जहाज तक पहुँची, जिनमें शरणार्थी लदे नजर आए, जिनके लिए जहाज के अंदर व्यवस्था भी की गई। वहाँ उनके लिए टेंट लगाया गया और उन्हें कंबल दिए गए ताकि वो ठिठुरन से बच सकें। मालेगांव मामले में गवाह के पलटने पर सियासी घमासान छिड़ते भी देर नहीं लगी। मालेगांव ब्लास्ट मामले के गवाह ने महाराष्ट्र एटीएस पर गंभीर आरोप लगाए तो कांग्रेस ने गवाह के इन आरोपों को यूपी चुनाव से जोड़ दिया और सरकार पर केंद्रीय एजेंसियों के बेजा इस्तेमाल का आरोप मढ़ दिया।
भारतीय जनता पार्टी का जो पुराना रवैया है चुनाव लड़ने का, उसी तरह का एक प्रोपेगेंडा का ये हिस्सा है।
लेकिन बीजेपी को कांग्रेस का यह बयान अखर गया और उसने यह आरोप लगाया कि गवाह के बयान से कांग्रेस की साजिश का पर्दाफाश हुआ।
भगवाधारियों को आतंकवादी साबित करने की इस पूरी साजिश का आज पर्दाफाश हुआ है।
हॉलीवुड फ़िल्म द बैटमैन का ट्रेलर लॉन्च कर दिया गया। ये फ़िल्म 4 मार्च को सिनेमाघरों में रिलीज़ होगी।
Riddler's latest. It's all about the Waynes. If we don't stand up, no one will.
Uttarakhand के उधम सिंह नगर में एक तेंदुआ कुएँ में गिर गया, जिसे वहाँ पहुँची वन विभाग की टीम ने बचा लिया। साठ साल से ज़्यादा उम्र के लोगों को कोरोना वैक्सीन की प्रिकॉशन डोज यानी तीसरी डोज लगाने के लिए डॉक्टर की पर्ची नहीं दिखानी होगी। हालाँकि उन्हें इससे पहले डॉक्टर से यह सलाह लेनी होगी कि वो ये डोज लगवा सकते हैं या नहीं। महाराष्ट्र में ओमिक्रॉन के बढ़ते मामलों ने एक बार फिर खतरे की घंटी बजा दी, जिसके बाद मुंबई की भायखला सब्ज़ी मंडी में हर जगह मास्क नहीं तो सब्ज़ी नहीं लिखे पोस्टर लगा दिए गए।
साफ तौर पर एसोसिएशन का कहना है कि हमारी एक कोशिश है कि ग्राहक इसको समझें और मास्क लगाकर ही मंडी में आए।
बताया गया कि इस मंडी में तकरीबन दस हज़ार लोग रोज़ाना आते हैं। ऐसे में कोविड नियमों की अनदेखी भारी पड़ सकती है, इसलिए दुकानदारों ने बगैर मास्क के ग्राहकों को सब्ज़ी बेचने से इनकार कर दिया।
कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए पंजाब सरकार ने भी सख्ती बरतनी शुरू कर दी है। पंजाब सरकार की तरफ से जारी गाइडलाइंस में कहा गया है कि जिन लोगों को वैक्सीन की दोनों डोज नहीं लगी हैं उन्हें सरकारी दफ्तर में एंट्री नहीं मिलेगी। साथ ही पंजाब सरकार के आदेश में यह भी कहा गया है कि बिना डबल डोज वालों को बसों में सफर नहीं करने दिया जाएगा। होटल, जिम में जाने पर रोक रहेगी। ये नियम पंद्रह जनवरी से लागू होंगे।
उत्तर प्रदेश के आगरा में एक कार्यक्रम के बाद कांग्रेसी कार्यकर्ताओं के दो गुटों में मारपीट हो गई। विधानसभा चुनावों से पहले महिला मतदाताओं को ध्यान में रखकर यह कार्यक्रम किया गया, जिसकी थीम कांग्रेस का नया नारा लड़की हूँ लड़ सकती हूँ थी। लेकिन कार्यक्रम के खत्म होने के बाद कांग्रेस के पुरुष कार्यकर्ताओं के दो गुट आपस में भिड़ गए और एक दूसरे पर कुर्सियों से हमला कर दिया। मीडिया के सामने कुर्सी तोड़ मारपीट शुरू हुई तो कुछ नेता बीच बचाव के लिए आगे आए, जो पार्टी की छवि का वास्ता देकर हंगामा करने वालों को रोकने लगे। हालाँकि इस हंगामे से पहले महिला कांग्रेस के राष्ट्रीय नेताओं की मौजूदगी में लड़की हूँ लड़ सकती हूँ कार्यक्रम शुरू हुआ, जिसमें बड़ी संख्या में महिलाओं ने हिस्सा लिया। कांग्रेस की नेता और अभिनेत्री काम्या पंजाबी वहाँ मौजूद महिलाओं में जोश भरती दिखी।
जितना रोकोगे उतना आगे बढ़ूँगी, क्योंकि मैं लड़की हूँ और लड़ सकती हूँ।
महिलाओं की इस सभा के लिए मंच पर केवल महिला नेताओं को जगह मिली, जिसे देखकर वहाँ मौजूद महिलाएँ उत्साहित नज़र आईं।
नमस्कार, News18 इंडिया देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके।